हेलो व्यूअर्स, आज इस वीडियो में हम बात करेंगे कि अपने सफ़ेद कपड़ों को हम और ज़्यादा सफ़ेद कैसे बना सकते हैं, चाहे वो हमारी शर्ट्स हों या बच्चों की स्कूल यूनिफॉर्म या फिर जो हम चादर बेडशीट्स वगैरह लेकर आते हैं उनके बारे में भी हम बात करेंगे। तो जो कलरफुल कपड़े हैं उनको भी और ज़्यादा चमकदार कैसे बनाएं तो उसके बारे में भी मैं इस वीडियो में आपको बताऊंगी। तो कुछ घर में ऐसे प्रोडक्ट हैं हम उनको भी यूज़ कर सकते हैं जो पुराने टाइम में मैंने अपनी मम्मी को देखा था यूज़ करते हुए। तो जो सबसे पहला प्रोडक्ट है ये मुझे मार्केट में मिला, ऑनलाइन भी आप मंगवा सकते हैं। तो ये है ग्लो वाइट अल्ट्रा, तो आप इसे भी यूज़ कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स, मैं किसी भी प्रोडक्ट को रिकमेंड नहीं कर रही हूँ, इस चीज़ का आप ध्यान रखें। जो ऑनलाइन अवेलेबल है मैं उनके बारे में जस्ट आपको इन्फॉर्मेशन दे रही हूँ। तो आ, मैंने अपनी मम्मी को देखा था रानी पाल यूज़ करते हुए। तो जब मैं छोटी थी हमारे स्कूल यूनिफॉर्म मम्मी इसी से ही वॉश करती थी, आ, मतलब इसी से ही वाइट रखती थी। तो मैं भी आ, इसी को ही यूज़ करती हूँ अपने सफ़ेद कपड़ों को ज़्यादा सफ़ेद रखने के लिए, मतलब उसमें जो पीलापन है वो ना आए। तो सिंपली इसमें जो कपड़ों को वॉशिंग पाउडर के साथ ही मिक्स करना है और उसमें कपड़ों को डिप करके मैं रख देती थी। लेकिन अब मेरे पास फ्रंट लोड वॉशिंग मशीन है तो हमें उसमें कैसे यूज़ करना है तो इसके बारे में मैं आपको बताऊंगी। तो मैं यूज़ करती हूँ Ariel matic front load washing machine के लिए। तो वॉशिंग पाउडर भी आप ध्यान से चूज़ करें, टॉप लोड के लिए टॉप लोड लेना है, फ्रंट लोड के लिए फ्रंट लोड लेना है। तो इसमें मैं वन के जी वॉशिंग पाउडर में एक स्कूप रानी पॉल का मिक्स करके रख लेती हूँ और जब मुझे कपड़े धोने होते हैं तभी मैं उसको डिटर्जेंट डिस्पेंसर में डालकर वॉश कर लेती हूँ। तो दूसरा यूज़ हम कर सकते हैं vinegar, ये हर घर में अवेलेबल होता है। तो ऑनलाइन आप सिंथेटिक vinegar भी परचेज़ कर सकते हैं, तो ये भी अच्छा रहता है कपड़ों के लिए। और दूसरा इसका प्लस पॉइंट रहता है कि साथ में वॉशिंग मशीन क्लीन करने के लिए भी हम vinegar का यूज़ कर सकते हैं। तो इसके दो दो फ़ायदे हो जाएंगे कि आपके जो कपड़े हैं वो भी वाइट हो जाएंगे और जो वॉशिंग मशीन है वो भी साफ़ हो जाएगी। तो दूसरा जो हम यूज़ कर सकते हैं, दूसरा जो तरीका हम अपना सकते हैं कपड़ों को सफ़ेद रखने के लिए वो है baking soda. Baking soda multipurpose होता है। तो मैं फ्रेंड्स यहाँ पर baking soda के बारे में बात कर रही हूँ, बेकिंग पाउडर आपको यूज़ नहीं करना है। तो baking soda हमें लेना है कपड़ों को वाइट कर रखने के लिए, या आप कलरफुल कपड़ों के लिए भी यूज़ कर सकते हैं। तो इसमें एक चीज़ का ध्यान रखना है कि आपको ये ज़्यादा यूज़ नहीं करना है, अगर आप ज़्यादा यूज़ करेंगे तो कपड़े थोड़े से हार्ड हो जाएंगे। तो अब इसे यूज़ कैसे करेंगे, तो फ्रेंड्स इसका यूज़ करने का जो तरीका है वो बहुत सिंपल है। आप डायरेक्ट इसे ड्रम में डालें, वन जो खाने वाली चम्मच होती है मैं वो यूज़ करती हूँ, स्कूप मैं इसमें यूज़ नहीं करती क्योंकि स्कूप में बहुत ज़्यादा आ जाता है। तो डायरेक्टली आप ड्रम को ओपन करें, जहाँ अपने कपड़े लोड करने हैं वहाँ पर हम इसे छिड़क देंगे, वहाँ पर मैं इसे डाल देती हूँ। तो वहाँ पर मैंने डाल दिया और जहाँ पर वॉशिंग पाउडर डालना है वहाँ पर वॉशिंग पाउडर मैं यूज़ करती हूँ, वहाँ पर डाल देते हैं। और सिंपली जो वॉशिंग साइकिल है वो हमें स्टार्ट कर देना है, चाहे आप कॉटन प्लस पे धो रहे हैं, कॉटन पे धो रहे हैं, तो ये अपने आप ही जो कपड़े हैं उनमें से जो पीलापन है वो हटा देगा। तो अगर आपके पास टॉप लोड वॉशिंग मशीन है तो आप उसमें भी डायरेक्टली आप यूज़ कर सकते हैं, ऐसा कुछ भी नहीं है। तो कपड़ों पर भी आप डायरेक्टली इसे डाल सकते हैं क्योंकि जो वॉशिंग साइकिल है उसमें ये यूज़ हो जाएगा। लिक्विड फॉर्म में बना के भी आप इसको डाल सकते हैं, पानी में घोल के भी आप इसको डाल सकते हैं। तो जैसे भी आपको ठीक लगे आप वैसा डाल दिए। पाउडर फॉर्म में यूज़ करना है पाउडर फॉर्म में यूज़ कीजिए। तो उसके बाद फ्रेंड्स आपको एक चीज़ याद रखनी है कि जब आपके कपड़े वॉश हो जाएं, जब आप vinegar यूज़ कर रहे हैं, baking soda यूज़ कर रहे हैं, तो मशीन को साफ़ करना ना भूलें क्योंकि ये मशीन को क्लीन करने के लिए भी यूज़ किया जाता है। तो आप एक स्पॉन्ज की हेल्प से आपकी जो वॉशिंग मशीन है उसका जो ड्रम है, उसके साथ जो रबड़ है, उसके साथ जो ग्लास लगा हुआ है वो आप अच्छे से क्लीन कर लें स्पॉन्ज की हेल्प से। तो इसके दो फ़ायदे होंगे कि जो आपकी वॉशिंग मशीन है उसमें से स्मेल नहीं आएगी, क्योंकि जब हम कपड़े बार-बार धोते हैं और वॉशिंग मशीन को साफ़ करना भूल जाते हैं तो नेक्स्ट टाइम हम जब कपड़े धोते हैं तो उसमें से स्मेल आनी स्टार्ट हो जाती है। तो इससे जो आप अगर आप इस प्रोसेस को फॉलो करेंगे तो आपकी वॉशिंग मशीन में से स्मेल नहीं आएगी और कपड़ों में से अच्छी स्मेल आएगी। तो ये ज़रूर आप ट्राई करें घर में। और एक इसका एक फ़ायदा और होता है कि अगर आप अपनी वॉशिंग मशीन को इस तरह से प्रॉपरली यूज़ करते हैं, सफाई करते रहते हैं, इसका जो इनलेट पाइप है उसे साफ़ करते रहते हैं और साल में एक बार या दो साल में एक बार उसे चेंज करना है तो आपको सर्विस की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। तो फ्रेंड्स मैं मॉल गई थी तो मैं वहाँ से मुझे ये fabric whitener मिला रिन आला, तो इसे मैंने यूज़ नहीं किया है, जस्ट मैं आपको वीडियो में शेयर कर रही हूँ इसके बारे में कि आप fabric whitener के लिए इसे भी यूज़ कर सकते हैं। तो ये रिन आला, इसका रिज़ल्ट कैसा होगा मुझे नहीं पता, मैंने परचेज़ नहीं किया है। और इसके साथ ही मुझे नीचे वाली शेल्फ़ में जो एक नज़र आया वो आया है वैनिश की वैनिश की तरफ का प्रोडक्ट याद नज़र आया है। तो ये है वैनिश ऑक्सी, एक मिनट में आपको पूरा नाम दिखा देती हूँ। ये है वैनिश ऑक्सी ऑक्सी एक्स एक्शन, ये है वैनिश ऑक्सी एक्शन। तो इसे भी आप यूज़ कर सकते हैं। तो ये मैंने यूज़ नहीं किया है, ये मैंने आपको बता दिया है। तो ये कुछ तरीके थे जिससे आप अपने कपड़ों को सफ़ेद रख सकते हैं, उनका पीलापन हटा सकते हैं। अगर आपको वीडियो अच्छा लगे तो please like, share and subscribe, और कोई कमेंट हो तो कमेंट बॉक्स में मुझे शेयर कीजिए। तो क्वेरी थी, आप लोगों की क्वेरी थी, तो इसीलिए मैंने ये वीडियो बनाया है। तो so guys thank you for watching my video. आप अपने लेवल पर कोई भी प्रोडक्ट यूज़ कर सकते हैं। Okay, thank you.